इंग्लिश कैसे सीखें यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस क्लास में हम इस टॉपिक के एक एक वर्ड का उच्चारण लिखकर उसे ट्रांसलेट करेंगे और उसकी वर्ड मीनिंग आपको लिखकर बताएंगे। लिखने से वो वर्ड मीनिंग आपके दिमाग में ज़्यादा समय तक रहेगी और साथ में हम आपको ग्रामर की छोटी-छोटी बातें भी बताएंगे, जिससे आपको इंग्लिश लिखना, पढ़ना, बोलना और समझना धीरे-धीरे आने लगेगा। जो लोग थोड़ा एडवांस Translation की वीडियोस देखना चाहते हैं वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर ढेर सारी Translation की वीडियोस देख सकते हैं। रीडिंग की भी प्लेलिस्ट है, वहां पर वो अपनी रीडिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दिया है। इसी के साथ आप कर दीजिए इस वीडियो को लाइक और मैं करता हूं शुरू। बुक्स, किताबें। बुक्स का मतलब क्या होता है? किताबें या फिर जिसे हम पुस्तकें कहते हैं। ऑफ ऑल कंपेनियंस, सारे साथियों से। ऑल कंपेनियंस का मतलब क्या है? सारे साथियों से। कंपेनियंस का मतलब होता है साथी। You may have, you may have का मतलब है जो भी आपके पास होंगे, आपके पास जो भी साथी होंगे। None is more faithful than books, उनमें से कोई भी किताबों से ज्यादा भरोसेमंद नहीं होगा। नन का मतलब क्या है? उनमें से कोई भी। मोर फेथफुल ज्यादा भरोसेमंद, फेथफुल को हम कहेंगे भरोसेमंद। देन बुक्स किताबों की तुलना में। They demand nothing of you, वो आपसे कुछ भी मांग नहीं करती हैं। दे का मतलब क्या है? वे। वे किसके लिए यहां पर? किताबों के लिए। डिमांड का मतलब होता है मांग करना या फिर चाहना, तो हम यहां पर इसे कहेंगे मांग करना। नथिंग का मतलब कुछ नहीं, कुछ नहीं। ऑफ यू का मतलब तुमसे या फिर आपसे। वो आपसे किसी भी तरह की कोई डिमांड नहीं करती हैं। बट लेकिन, They are ready to give you all. लेकिन वो तैयार रहती हैं आपको सब कुछ देने के लिए। रेडी का मतलब है तैयार, आर का मतलब रहती हैं या फिर हैं, गिव का मतलब होता है देना, देने के लिए, यू ऑल आपको सब कुछ, ऑल का मतलब है यहां पर सब कुछ। इस तरह से मेरा पढ़ाने का मतलब ये है कि आपको जो छोटे-छोटे वर्ड्स हैं इंग्लिश के, जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिन्हें हम हमेशा अपने डेली यूज़ में यूज़ करते हैं, जैसे दे हो गया, आर हो गया और गिव हो गया, यू हो गया, तो इन सब चीज़ों को मैं इसलिए आपको लिखकर बताता हूँ कि आपको ये हमेशा याद रहें, आपको इसे अलग से पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। ऐसे मैं इस तरह की अलग से भी वीडियो बना दूंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं डेली यूज़ वाले, उस तरह की भी मैं एक आपको वीडियो बना दूंगा। लेकिन फिर भी मैं इसमें आपको पूरी तरह से बताने की पूरी कोशिश करता हूँ। वीडियो पसंद आ रही हो तो इसे लाइक करते चलें। You may take them with joy. आप इसे खुशी से ले जा सकते हैं। You may take ले जा सकते हैं। मे का मतलब यहां पर होगा सकना और टेक का मतलब ले जाना। आप इन्हें ले जा सकते हैं विथ जॉय, खुशी से। विथ का मतलब यहां पर होगा से और जॉय का मतलब होगा खुशी। वेयर एवर, वेयर एवर जहां भी, यू गो आप जहां भी जाएं। वेयर एवर का मतलब है जहां भी, जहां भी। गो का मतलब जैसा हम जानते हैं जाना। Your human friends may be far away. आपके मानव दोस्त आपसे दूर रह सकते हैं। मे बी फार अवे का मतलब है दूर रह सकते हैं। योर ह्यूमन फ्रेंड्स आपके मानव दोस्त। ह्यूमन का मतलब क्या है? मानव। They may be busy with their own affairs.
वो अपने काम में बिजी हो सकते हैं। मे बी बिजी, व्यस्त हो सकते हैं। बिजी का मतलब है व्यस्त होना। विथ देयर ओन अफेयर्स, अपने काम में, ओन का मतलब है अपना और अफेयर्स का मतलब है वर्क, जिसे हम कह सकते हैं काम। अगर हम यहां ये कहें विद देयर ओन वर्क्स, वो भी सही होगा। Then you can not enjoy their company, फिर आप उनके साथ का आनंद नहीं ले सकते। यू कैन नॉट एंजॉय का मतलब है आप आनंद नहीं ले सकते। एंजॉय का मतलब होता है आनंद लेना, आनंद लेना। कंपनी का मतलब साथ, जैसा मैंने आपको बताया। कंपनी का दो मतलब होता है, एक जो सामान बनाने वाली कंपनी होती है और एक कंपनी का मतलब होता है साथ। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे तो इस तरह के सेंटेंसेस को आप आसानी से उसे ट्रांसलेट कर पाएंगे, उसका मतलब समझ पाएंगे। बट लेकिन, हाउ इजी इट इज, लेकिन ये कितना आसान है। हाउ इजी का मतलब है कितना आसान, कितना आसान। टू कैरी बुक्स, किताबों को ले जाना। कैरी का मतलब है ले जाना। वेयर एवर, जहां भी, इसका मतलब मैंने आपको ऊपर बताया है, जहां भी, यू गो, जहां भी आप जाएं, एंड और लीव इन देयर कंपनी, और उसके साथ में रहें। लीव का मतलब होता है रहना, इन देयर कंपनी उनके साथ में। एंड हाउ यूजफुल, और ये कितनी उपयोगी, यूजफुल का मतलब क्या है? उपयोगी। टू, ये कितना उपयोगी भी है। टू का मतलब है भी। They give you material फॉर वर्क, ये आपको काम के लिए मटेरियल भी देते हैं, पदार्थ भी देते हैं, यानी ये आपको विचार देते हैं, आइडियाज देते हैं आपके काम के लिए। फूड फॉर थॉट, आपके विचारों को भोजन भी देते हैं। फूड का मतलब क्या है? भोजन या फिर खाना। यहां पर थॉट का मतलब है विचार। अब यहाँ पर विचारों का भोजन से क्या मतलब है? जो चीज़ हम पढ़ते हैं, नए आइडियाज़ हमारे दिमाग में आते हैं, हमें नया तरीका पता चलता है, तो इससे हमारा विचार और मजबूत होता है, हम सोचने और समझने में और सक्षम होते हैं। उसी के लिए यहाँ पर ये लिखा गया है फूड फॉर थॉट्स। एंड और एंटरटेनमेंट, और ये हमें मनोरंजन भी देता है। एंटरटेनमेंट का मतलब क्या होता है? मनोरंजन। फॉर लेजर, आनंद लेने के लिए। लेजर का भी मतलब होता है एंजॉय, आनंद लेना। मैं कोशिश करके उस वर्ड का सिनोनिम भी लिख देता हूं, जिससे कभी आपको वो वर्ड दोबारा मिले तो आप उसको आसानी से समझ सकें। जैसे मैंने आपको जॉय बताया, जॉय का भी मतलब होता है खुशी, अब उसी से बना है एंजॉय, अब उसी से ये है लेजर। इस तरह से एक और वर्ड है प्लेजर, उसका भी मतलब होता है आनंद, उसकी स्पेलिंग ये होती है। तो इस तरह से आपका एक चक्र बन जाएगा शब्दों का। अगर आप लगातार मेरी वीडियोस देखेंगे तो फिर आप बहुत ही आसानी से किसी भी इंग्लिश के वर्ड को, सेंटेंस को समझ लेंगे और जब आप समझेंगे तो बोल भी लेंगे। हाउ काइंडली, कितनी विनम्रता से, काइंडली का मतलब यहां पर क्या होगा? विनम्रता से, दयालुता से, विनम्रता से। दे मेक यू स्लीप, ये आपको सुला देती हैं। मेक यू स्लीप का मतलब है सुला देना। व्हेन योर आईलिड्स, जब आपकी पलकें, व्हेन का मतलब है जब, योर आईलिड्स आपकी पलकें, रिफ्यूज टू क्लोज बंद होने से इनकार कर देती हैं। रिफ्यूज का मतलब होता है इनकार करना, और क्लोज का मतलब होता है बंद। इसका मतलब यह हुआ कि जब आपकी आँखें बंद नहीं होती हैं, आप सोने की कोशिश करते हैं, नहीं सो पाते, तो किताबें आपको कितनी आसानी से सुला देती हैं। थ्रू बुक्स, किताबों के माध्यम से। थ्रू बुक्स का मतलब है किताबों से या फिर किताबों के माध्यम से। थ्रू का मतलब हम कहेंगे से। यू कैन मीट, आप मिल सकते हैं। मीट का मतलब क्या होता है? मिलना। किससे मिल सकते हैं? किंग्स, राजाओं से, एंड और सोल्जर्स, सिपाहियों से। आप किताबों के माध्यम से राजाओं से मिल सकते हैं, सोल्जर सिपाहियों से मिल सकते हैं, पोएट्स कवियों से मिल सकते हैं, एंड और फिलोसोफर्स, और आप फिलोसोफर्स फर्स से भी मिल सकते हैं। फिलोसोफर्स का मतलब क्या होता है? दर्शन शास्त्री, दर्शन शास्त्री। बर्ड्स, चिड़ियों से मिल सकते हैं, एंड फ्लावर्स, इसे आप फ्लावर्स भी कह सकते हैं, फ्लावर्स भी कह सकते हैं। पक्षियों और फूलों से भी आप मिल सकते हैं। अगर आप किताबें पढ़ें तो ये बिल्कुल सही है। जो कहानियाँ लिखी होती हैं पहले के समय की, जिसमें राजा होते हैं, सिपाही होते हैं, कवि होते हैं, फिलोसफर्स हैं और पशु पक्षी हैं, उनसे हम आसानी से मिल लेते हैं। ये बात बिल्कुल सही लिखी हुई है। How profitable their company is, उनका साथ कितना लाभदायक होता है। प्रॉफिटेबल का मतलब क्या है? लाभदायक। ऐसे तो ये वर्ड प्रॉफिटेबल यहाँ पर उतना उचित नहीं है, यहाँ पर हम इसे बोलेंगे बेनिफिशियल। बेनिफिशियल का भी मतलब होता है लाभदायक। इस तरह का जो हमें लाभ मिलता है वो बेनिफिशियल उसे हम कहते हैं। प्रॉफिटेबल हमें जब किसी व्यापार में, बिजनेस में फ़ायदा होता है उसे हम प्रॉफिटेबल बोलते हैं। तो ज़्यादा अच्छा वर्ड बेनिफिशियल होगा, लेकिन काम चलाऊ तौर पर शुरू में सीखने के लिए हम इसे प्रॉफिटेबल कह सकते हैं। कंपनी का तो मतलब साथ होता ही है। तो हमने देखा कि किस तरह से किताबें हमारे जीवन में कितनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं। उम्मीद करता हूं कि इस क्लास में बताई गई वर्ड मीनिंग्स आपको अच्छी लगी होंगी। सबसे अच्छा वर्ड कौन सा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
इसी तरह की वीडियोस पाने के लिए और थोड़ा एडवांस लेवल की ट्रांसलेशन की वीडियोस पाने के लिए अभी बहुत कुछ आना बाकी है ग्रामर से जुड़ी वीडियोस पाने के लिए और अपनी इंग्लिश को अच्छा करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो अपने किसी न किसी एक दोस्त को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।